बैंक निफ्टी इस हफ्ते काफ़ी ज़्यादा भारी गिरावट के साथ क्लोज हुआ है। इस हफ्ते करीब हमने छः परसेंट की गिरावट देखी है। तो क्या ये गिरावट आगे भी कंटिन्यू होगी या फिर ये गिरावट यहाँ पे थम सकती है और हम यहाँ से रिकवरी देख सकते हैं? तो चलिए बैंक निफ्टी का डिटेल रिव्यू करेंगे। वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीकली चार्ट से। देखते हैं कि इस वीक किस तरह की कैंडल बनी है। तो इस वीक की अगर आप कैंडल देखें, एक बड़ी मंदी की कैंडल बनी है जो ऑलमोस्ट अपने हाई पे ओपन हुई थी और अपने लो पे क्लोज हुई है। तो ओपनिंग भी यहाँ पे वीकनेस बता रही है और क्लोजिंग भी यहाँ पे वीकनेस बता रही है। तो ओपनिंग पे भी वीकनेस थी, क्लोजिंग पे भी वीकनेस है। इसका मतलब यहाँ पे आगे भी हम वीकनेस देख सकते हैं। नेक्स्ट सपोर्ट की बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट सपोर्ट हमें यहाँ पे वीकली चार्ट पे कहाँ मिलता है। तो वीकली चार्ट पे हमारे कुछ सपोर्ट्स जो हैं वो पहले ही मैंने यहाँ पे मार्क करके रखे हैं। अगर आप मेरे वीडियोस देखते हुए आए हैं तो ये सारे लेवल्स आपको पता होंगे। तो नेक्स्ट सपोर्ट जो हमें वीकली चार्ट से मिलता है वो करीब आपको चौंतीस हज़ार नौ सौ के आसपास मिलता है। ये एक जोन यहाँ पे बन जाता है। ये जोन है आपका चौंतीस हज़ार पाँच सौ अस्सी से लेके चौंतीस हज़ार नौ सौ पच्चीस का। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं करीब 400 पॉइंट का ये सपोर्ट जोन है। ये सपोर्ट लेवल इसलिए क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी कंसोलिडेट किया था, उसके बाद अच्छी तेज़ी देखी थी। तो अगर दोबारा इस लेवल पे आता है तो ये लेवल एक अच्छा सपोर्ट का काम कर सकता है। तो वीकली चार्ट बेसिकली हमें क्या बता रहा है, कैंडल वीक है यहाँ पे और क्लोजिंग, ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों वीक थी, तो ये वीकनेस आगे भी कंटिन्यू हो सकती है नेक्स्ट सपोर्ट लेवल्स तक। ओके, अब बात करते हैं ये जो कैंडल है काफ़ी ज़्यादा बड़ी कैंडल है। तो जब इस तरह की बड़ी कैंडल्स हमें देखने को मिलती हैं तो वो कहीं ना कहीं कई बार एग्जॉशन का काम भी करती हैं। तो उस केस में हमें थोड़ी बहुत रिकवरी देखने को भी मिल सकती है। हो सकता है मंडे या ट्यूसडे में हमें रिकवरी भी देखने को मिल सकती है। तो अगर रिकवरी हमें देखने को भी मिलती है तो हो सकता है वो फिर से दोबारा सेलिंग के लिए यूज़ की जा सकती है। तो उसके लिए हम रेसिस्टेंस लेवल्स आइडेंटिफाई करके रखेंगे डेली चार्ट पे, आवरली चार्ट पे, और उस एरिया पे हम प्राइस एक्शन को नोटिस करेंगे, देखेंगे कि वहाँ पे कैसी कैंडल्स बनती हैं और फिर से अगर अपॉर्चुनिटी बनती है दोबारा सेल करने की तो आप वहाँ पे उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो वीकली चार्ट डेफिनेटली इंडिकेट कर रहा है कि वीकनेस आगे बढ़ सकती है आने वाले हफ्ते में, लेकिन क्योंकि बहुत ज़्यादा गिरा है तो थोड़ी बहुत रिकवरी की भी यहाँ पे प्रोबेबिलिटी बनी हुई है। डेली चार्ट देख लेते हैं। सो डेली चार्ट पे अगर आप कैंडल देखें, गैप डाउन कैंडल थी तो ह्यूज गैप हमने देखा। सपोर्ट लेवल्स, ये जो आप यहाँ पे दो लाइन देख रहे हैं ब्लू लाइन, तो ये सपोर्ट लेवल से मैंने अपने लास्ट वीडियोस में भी आपको बताए थे। तो उस लेवल के नीचे काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन ओपन हुआ, उसके बाद हमने लगातार गिरावट देखी और जो उसके इमीडिएट सपोर्ट थे, ये सपोर्ट लेवल्स जो उसने 22 और 23 तारीख को रिस्पेक्ट किए थे, ये सपोर्ट लेवल्स भी यहाँ पे बैंक निफ्टी तोड़ चुका है और डिसाइसिवली ब्रेक हुआ है। अगर आप ये कैंडल भी देखें तो एक बड़ी मंदी की कैंडल है ये भी, तो डिसाइसिवली ब्रेक हुए हैं। तो वीकली और डेली चार्ट दोनों ही अलाइनमेंट में है, दो ही, दोनों ही कहीं ना कहीं बता रहे हैं कि वीकनेस आगे कंटिन्यू हो सकती है। आरएसआई की बात करें तो आरएसआई 26 पे है, थोड़ा सा ओवरसोल्ड है। तो हम वीकली चार्ट से ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ, एक बड़ी मंदी की कैंडल है तो थोड़ी बहुत उछाल यहाँ पर हम देख सकते हैं, लेकिन वो उछाल मौका होगा फिर से बिकवाली करने का। आवली चार्ट देख लेते हैं। आवली चार्ट अगर आप यहाँ पे देखें तो आवली चार्ट का जो स्ट्रक्चर है clearly lower low lower highs का आप देख सकते हैं। आरएसआई 21 पे है तो आरएसआई आवली चार्ट पे भी ओवरसोल्ड है, तो यहाँ भी कहीं ना कहीं इंडिकेट कर रहा है कि बैंक निफ्टी या तो साइडवेज हो सकता है या फिर थोड़ा बहुत उछाल ले सकता है। तो अब बात करते हैं रेसिस्टेंस हमें कहाँ पर मिल सकता है, कहाँ पर कौन से से लेवल्स हैं जो हमें ध्यान में रखने चाहिए जहाँ पे हम फिर से बिकवाली कर सकते हैं या फिर से बिकवाली देख सकते हैं। तो जो हमारे सपोर्ट लेवल्स थे डेली चार्ट पे आप ये जो लेवल देख रहे हैं 36,471 से लेके 36,592 के, सो ये सेम लेवल्स जो हैं रेसिस्टेंस का काम करेंगे। इन लेवल्स के आसपास अगर प्राइस आता है, अब डिपेंड करता है मंडे को कैसी ओपनिंग होती है, फ्लैट ओपनिंग होती है, गैप अप ओपनिंग होती है या फिर गैप डाउन ओपनिंग होती है, तो तीनों तरह की ओपनिंग हम मंडे को देख सकते हैं, क्योंकि जिस तरह से काफ़ी ज़्यादा गिरावट के साथ क्लोज हुआ है तो गैप अप ओपनिंग की भी संभावना है। और अगर मार्केट में जो सेंटिमेंट्स हैं ऑलरेडी काफ़ी वीक हो चुके हैं, तो अगर फिर से कोई न्यूज़ आती है कोविड से रिलेटेड तो गैप डाउन ओपनिंग भी हो सकती है। तो प्रोबेबिलिटी तीनों चीज़ की है। ओवरऑल ट्रेंड यहाँ पे नीचे का ही है, अगर उछाल भी आता है तो भी गिरावट होगी और अगर गैप डाउन खुलता है तो भी हम आगे गिरावट देख सकते हैं। तो अगर गैप अप ओपनिंग होती है या फ्लैट ओपनिंग के बाद थोड़ी रिकवरी होती है तो आपको 36,471 से लेके 36,592 के ये जो करीब 100 पॉइंट्स का ये जोन है, आपको इस लेवल के आसपास नोटिस करना है किस तरह की कैंडलस्टिक बनती है। अगर वीक कैंडलस्टिक बनती है तो प्रोबेबली इस लेवल से फिर से हम सेलिंग देख सकते हैं। मेजर असिस्टेंस जो अब रहेगा 37,191 से लेके 37 और 37,252 का। सो ये लेवल है, इसके ऊपर बैंक निफ्टी अगर निकलता है तो फिर हम चार्ट को रिविजिट करेंगे, लेकिन जब तक इस लेवल के नीचे है हम मान के चलेंगे कि यहाँ पे जो गिरावट है आगे भी बढ़ सकती है। तो एक बार 15 मिनट का चार्ट भी देख लेते हैं।
तो 15 मिनट के चार्ट से बेसिकली आपको और प्रिसाइज लेवल मिल जाते हैं। सो, कई बार क्या होता है प्राइजेस जो हैं एग्जैक्ट रेसिस्टेंस लेवल्स तक नहीं आते उससे पहले ही घूम जाते हैं। तो इसीलिए आपको प्राइस एक्शन को रीड करना आना ज़रूरी है। तो आपको जो रेसिस्टेंस लेवल 15 मिनट के चार्ट से मिलते हैं वो करीब छत्तीस हज़ार तीन सौ बीस के आसपास मिलते हैं। तो इस लेवल के आसपास भी आप प्राइस एक्शन को नोटिस कर सकते हैं। सो, ये देखिए thirty six thousand three one seven से लेके thirty six three five three. तो ये अगर आप तीनों टाइम फ्रेम का देखें तो ये जो लेवल्स हैं ये सारे रेसिस्टेंस का काम करेंगे। तो ऊपर मल्टीपल रेसिस्टेंस है, और जब मल्टीपल रेसिस्टेंस होते हैं तो प्राइजेस के लिए वो लेवल निकालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। तो अगर प्राइजेस इन किसी भी लेवल के आसपास आते हैं और वहाँ पे वीकनेस दिखाते हैं तो वहाँ पर फिर से बिकवाली हो सकती है। सो I hope bank Nifty का रिव्यू आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, आपको कुछ सीखने को मिला हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और मुझे कमेंट सेक्शन में भी लिख कर बताएं। मैं आपसे फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a happy learning.